सो यार Python programming के बारे में काफ़ी चीज़ें हम लोगों ने देखी। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि एक फ़ाइल को कैसे हैंडल किया जाता है Python में, क्योंकि फ़ाइल हैंडलिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है Python के अंदर। एक फ़ाइल को ओपन कैसे किया जाता है, उसको राइट किस तरह से करना है, अपेंड किस तरह से करना है उस टेक्स्ट फाइल में। वो टेक्स्ट फाइल ना होकर एक बाइनरी फाइल भी तो हो सकती है, उस केस में उसको किस तरह से हैंडल करना है, ये सब आप लोगों को आज के इस वीडियो में बताऊंगा। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So Python के अंदर जो फाइल हैंडलिंग के मेथड्स हैं वो बिल्ट इन है। इस Repl में आप लोग देखो कि मैं यहाँ पर एक Python फाइल बना लेता हूँ सबसे पहले तो, ताकि आप लोगों के लिए समझना काफ़ी ईजी हो जाए। फिर हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि Python में किस तरह से ओपन किया जाता है किसी भी एक बेसिक फाइल को। जब हम फाइल की बात करते हैं तो सबसे पहली चीज़ जो हमारे दिमाग में आती है वो होती है एक टेक्स्ट फाइल। हालांकि फाइल्स टेक्स्ट फाइल्स भी हो सकती हैं, बाइनरी फाइल्स भी हो सकती हैं, और टेक्स्ट फाइल्स में बहुत तरह की फाइल्स हो सकती हैं जिसमें कि टेक्सचुअल कंटेंट हो सकता है। बट अभी के लिए हम लोग बहुत ही सिंपल वे में देखते हैं कि फाइल हैंडलिंग Python में किस तरह से की जाती है। तो Python provide several ways to manipulate files, आज वही डिस्कस करने वाले हैं। एक फाइल को ओपन करने के लिए आप ओपन मेथड का इस्तेमाल कर सकते हो। तो सिंपली आप कह सकते हो f is equal to open my file dot T X T। अब ये my file dot T X T मौजूद नहीं है, यहाँ पर बिल्कुल भी मौजूद नहीं है। मैं रन करूंगा तो मुझे एरर ही देखने को मिलेगा। आप देखो यहाँ पर ये कह रहा है कि भाई my file dot T X T क्या है, my file dot T X T कैसे ओपन करूँ, कोई फाइल है ही नहीं तो ओपन कैसे होगी। तो यही बात बोली जा रही है Python के द्वारा। अब आप यहाँ पर देखो कि Python provides open function to open a file. It takes two arguments. पहला आर्ग्यूमेंट क्या है, फाइल का नाम, और दूसरा आर्ग्यूमेंट है मोड, जिसमें वो फाइल को खोला जाना चाहिए। The mode can be R for reading, W for writing and A for appending. यानी कि आप रीड कर सकते हो एक फाइल को, राइट कर सकते हो W से, और अपेंड कर सकते हो उस फाइल में अगर आप लोग चाहो तो। यानी कि उस फाइल में एडिशनल कंटेंट ऐड कर सकते हो at the end of the file, वो आप अपेंड मोड से कर सकते हो यहाँ पर ए लिख कर, ठीक है। चलो ये सारी बातें तो होती रहेंगी। अभी मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताता हूँ कि इस फाइल को अगर मैं खोलना चाहता हूँ तो मैं इसको बना सकता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, एक नई फाइल बनाता हूँ, इसका नाम मैं रखूँगा my file dot T X T, और इसका नाम, इसके अंदर का जो कंटेंट है वो मैं लिखूंगा हे हैरी ऑसम मैन, ठीक है, ये लिखूंगा। और यहाँ पर मेन डॉट पी वाई को दोबारा से खोल लूँगा और इसके बाद इस प्रोग्राम को रन करूँगा। इस बार ये प्रोग्राम इंटरेस्टिंगली एरर थ्रो नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा एरर थ्रो? अरे यार मेरे पास my file dot T X T अब मौजूद है, लेकिन मैंने अभी सिर्फ यहाँ पर एक तरह का वेरिएबल बनाया और मैंने बोला है बस ओपन कर दो फाइल को। मैंने ना तो प्रिंट किया, कुछ कुछ भी मैंने नहीं किया। एक काम करता हूँ, ज़रा एफ को प्रिंट करके देखता हूँ और देखता हूँ क्या सीन बनता है। तो अगर मैं एफ को प्रिंट करूँगा तो देखो यहाँ पर कुछ कुछ ऑब्जेक्ट तो प्रिंट हो रहा है, टेक्स्ट IO रैपर। अब मैं इस फाइल के कॉन्टेंट को कैसे निकालूँ बाहर, कैसे इसके कंटेंट को मैं रीड करूँ? तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं कहूँगा text is equal to f dot read और इसके बाद एफ डॉट क्लोज। ये क्या कर दिया मैंने, ये मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पर जल्दी से प्रिंट टेक्स्ट करूँगा इंस्टेड ऑफ प्रिंटिंग एफ। इसको प्रिंट करने का कोई पॉइंट नहीं है। प्रिंट करना चाहूँगा मैं इस फाइल के टेक्सचुअल कंटेंट को, जो कि मैंने अभी कर दिया। आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन में हे हैरी ऑसम मैन लिख कर आ रहा है। ये वही कंटेंट है जो कि मेरा my file dot T X T के अंदर मौजूद है, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा यहाँ पर कि एफ डॉट रीड करके मैंने इस टेक्स्ट फाइल के कंटेंट को एक्सट्रैक्ट कर लिया। क्या अगर मैं इसको राइट मोड में खोलता तो मैं इस फाइल के कंटेंट को एक्सट्रैक्ट कर पाता? एब्सोल्युटली नहीं। यहाँ पर देखो ये कह रहा है भाई साहब रीड नहीं कर सकते, आपने राइट मोड में खोला हुआ है, याद रखो आपने पहले तो बोला मैं राइट करने वाला हूँ और उसके बाद आप रीड करने बैठ गए, गलत बात है, ठीक है। तो ये बोला इसने। तो अगर आप रीड करना चाहते हो तो भाई आर यूज़ करो, राइट करना चाहते हो तो डब्ल्यू यूज़ करो और आगे अपनी बात पर जो है टिके रहो। ये नहीं कि आपने राइट मोड में खोल के और रीड करने बैठ गए फाइल को, या फिर रीड मोड में खोल के राइट करने बैठ गए फाइल को। ना ना सर जी, ये नहीं चलेगा। अब मैं दोबारा से इसको रन करूंगा तो आप लोग देखो यहाँ पर हे हैरी ऑसम मैन लिखकर आ गया है, ठीक है। तो ये यहाँ पर एकदम सही सही चल रहा है। अब यार हमने फाइल का नाम जो पहला आर्ग्यूमेंट देखा वो यार मेरी समझ में आ गया। आप लोग बोलोगे हाँ भाई अरे भाई सही है सब कुछ एकदम चंगा, लेकिन ये जो दूसरा आर्ग्यूमेंट है जो कि मोड है उसकी क्या कहानी है यार? ये ये मतलब कभी आर कह दे रहे हो, कभी डब्ल्यू कह दे रहे हो, कभी ए कह दे रहे हो, थोड़ा बताओ इसके बारे में। तो चलो बताता हूँ। Read mode opens the file for reading only and gives an error if the file does not exist. अगर ये देखा था अभी हमने my file dot T X T exist नहीं कर रही थी, उसको खोलने की कोशिश की गई थी लेकिन एरर आ गया। अब यार अगर आप लोग कहते हो मान लो कि मैं अपने घर में नीचे खड़ी हुई फरारी का दरवाज़ा खोलूंगा, तो यार जो चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती है उसका दरवाज़ा कैसे खोलोगे आप? कैसे खोलोगे? नहीं खोलोगे ना। तो उसी तरह से ये फाइल भी एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है। बाद में एग्जिस्ट करेगी, जैसे हमने बनाया ना इस फाइल को, एग्जिस्ट करेगी बाद में, बाद में क्या होना है वो तो बाद ही बताएगा, लेकिन फिलहाल एग्जिस्ट नहीं करती है इसलिए एरर थ्रो करेगा। This is the default mode if no mode is passed as a parameter. This is very interesting यार। अब अगर मैं इसको ऐसे भी कर दूँ ना और इसको रन करने की कोशिश करूं, इंटरेस्टिंगली दिस प्रोग्राम वर्क्स। क्यों? क्योंकि आर मोड डिफॉल्ट होता है, ठीक है। तो मैं इसको कंट्रोल जी कर देता हूँ क्योंकि मैं स्पेसिफाई रखना चाहता हूँ कि मैं इसको रीड मोड में खोल रहा हूँ फाइल को, ठीक है। चलो जी बढ़िया। राइट मोड हमने देखा कि अगर हम राइट करना चाहते हैं किसी भी फाइल में, राइट मोड में खोलेंगे, या फिर हम अगर नई फाइल क्रिएट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर टू कर दूँ और डब्ल्यू कर दूँ और इसको रन करूँ तो माई फाइल टू जो है वो यहाँ पर बन जाएगा। देख रहे हो आप लोग, ये बन गया माई फाइल टू यहाँ पर, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए कि अगर राइट मोड में आपने एक ऐसी फाइल को खोल दिया जो कि एग्जिस्ट नहीं करती है तो जो है वो बन जाएगी, ठीक है। ऑसम। अपेंड मोड क्या है? अगर आप लोग अपेंड करना चाहते हो, यानी कि आप चाहते हो कि फाइल के एंड में आप राइट कर दो और फाइल का कंटेंट भी बना रहे, जैसे मैंने यहाँ पर अगर हे हैरी ऑसम मैन वाली फाइल में राइट मोड में खोलकर राइट कर दिया उसमें, तो ये कंटेंट उड़ जाएगा। मैं ये नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि इसके एंड में मैं कंटेंट अपना डाल दूँ। तो वो करने के लिए मैं क्या करूँगा, अपेंड मोड में खोल दूंगा इस फाइल को। बढ़िया जी। क्रिएट मोड क्या होता है? ये एक्स मोड होता है, इस मोड में फाइल क्रिएट होती है और अगर फाइल ऑलरेडी मौजूद है तो एरर थ्रो करती है, ठीक है। फिर इसके बाद टी और बी के बारे में बताता हूँ। अपार्ट फ्रॉम these modes जो कि हमने ऑलरेडी ऊपर देखे, हम ये भी स्पेसिफाई कर देते हैं कि ये फाइल कैसे रीड की जा रही है। जैसे कि अगर मैं आर टी करता हूँ, जो कि मैं बाद में लगाता हूँ यहाँ पर टी, इस टी का मतलब होता है कि मैं एज अ टेक्स्ट फाइल इसको खोलना चाहता हूँ, जो कि बाय डिफॉल्ट होता है। टी लगाने की मुझे ज़रूरत नहीं थी। अगर मैं यहाँ पर बी लगाता हूँ ना इस तरह से, तो मैं कह रहा हूँ कि भाई इसको बाइनरी के तौर पे खोलो, ये एक बाइनरी फाइल है, तो ये जो कंटेंट आएगा बाइनरी कंटेंट आएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये बाइट्स के फॉर्म में आ रहा है, ठीक है। तो मैं आर बी यूज़ करूँगा जब भी मुझे बाइनरी फाइल खोलनी है, जैसे कि जे पी जी फाइल खोलनी है, एक इमेज फाइल खोलनी है, या पी डी एफ खोलनी है, या ई एक्स ई फाइल खोलनी है, आर बी का यूज़ करूँगा अगर मुझे वो रीड करनी है तो। सिमिलरली यहाँ पर जिस तरह से हमने रीड किया, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, हम राइट भी कर सकते हैं। तो रीडिंग मैंने बताया, once we have a file object we can use various methods to read from the file. एक तो रीड मेथड है जो कि मैंने आप लोग को अभी बताया, जो कि आपको उस फाइल के अंदर का टेक्सचुअल कंटेंट दे देता है। रीड लाइंस भी एक मेथड होता है, उसको अगले वीडियो में बताऊंगा आप लोगों को। लेकिन अभी हम लोग बात करने वाले हैं राइट किस तरह से करना है एक फाइल में, उसके बारे में। मान लो मैं एक फाइल में राइट करना चाहता हूँ, मैं इसको ज़रा कॉमेंट आउट करता हूँ। ये रीडिंग का फाइल था, मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, एक कॉमेंट लिख देता हूँ यहाँ पर रीडिंग अ फाइल। तो यहाँ पर मैंने रीडिंग अ फाइल लिखा, इसको मैं यहाँ पर ऐसे कर देता हूँ। अब मैं राइटिंग टू अ फाइल कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है, थोड़ा सा क्लैरिटी बनी रहेगी। Writing to a file, caps lock बंद कर देता हूँ। और यहाँ पर आप लोग देखो कि मैंने एक फाइल खोली इस तरह से, और खोलने के बाद मान लो मैं उसमें कुछ टेक्सचुअल कंटेंट डालना चाहता हूँ। मैं कहना चाहता हूँ कि यार आ, मैं इसको रन करता हूँ पहले। आप देखो यहाँ पर हेलो वर्ल्ड में डालना चाहता हूँ इस my text dot my file dot T X T नाम की फाइल में। इनफैक्ट ये फाइल बनी हुई थी यार, मैंने my file two dot T X T के अंदर डालना चाहिए था, बट अब देर हो चुकी है। My file dot T X T के अंदर कंटेंट उड़ चुका है। तो मैं देखता हूँ यहाँ पर दिक्कत क्या आ रही है। मेरी मेन डॉट पी वाई में मैंने जब ये my file dot T X T में राइट किया था तो ये राइट क्यों नहीं हुई थी। मैंने लिखा my file dot T X T, W mode में इसको लिखा, इसके अंदर हेलो वर्ल्ड जो है वो मैंने लिखने की कोशिश करी, बट हेलो वर्ल्ड यार आया नहीं। सीन क्या बन रहा है, ये चल क्यों नहीं रहा प्रोग्राम मेरा। मैंने my file dot T X T को राइट मोड में खोला। अब देखो, keep in mind the writing to a file will overwrite its content. If you want to append to a file तो आप अपेंड मोड यूज़ करो। बट यहाँ पर अभी पता है क्या हो रहा है कि मैंने my file dot T X T जो कि ऑलरेडी मौजूद है, जो कि अभी खाली है, उसके अंदर मैं लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, और मैंने यहाँ पर लिखा भी, लेकिन लिखने के बाद आप देखो कि इसके अंदर ये कंटेंट आया नहीं। अब यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है कि मैं यहाँ पर एफ डॉट क्लोज लिखकर इसकी फाइल को जो है क्लोज भी कर दूं, और अब मैं इसको देखूंगा my file dot T X T को, तो इसके अंदर हेलो वर्ल्ड आ गया है। अगर मैं इसी फाइल को अपेंड मोड में खोलता, ठीक है, और मैं इसको रन करता बिल्कुल इसी तरह, जितनी बार रन करूंगा उतनी बार इसमें ये ऐड होता जाएगा हेलो वर्ल्ड। देखो एक बार ऐड हो गया हेलो वर्ल्ड, दोबारा इसको अगर मैं रन करूँगा तो एक बार और हेलो वर्ल्ड ऐड हो जाएगा, क्योंकि ये अपेंड कर रहा है। अपेंड का मतलब कि एक फाइल के अंत में टेक्स्ट को लगा देना, ठीक है। तो ये चीज़ हो रही है। तो I hope कि ये चीज़ आप लोग समझ गए, ठीक है। रीडिंग कैसे करते हैं फाइल की, राइटिंग कैसे करते हैं फाइल पे, ये सारी चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए अगर आप लोग एक फ़ाइल को हैंडल करना चाहते हैं, फाइल हैंडलिंग अगर आप Python में सीखना चाहते हैं तो। अब एक और इंटरेस्टिंग तरीका है, बहुत सारे लोग आर्ग्यू करेंगे, इनफैक्ट सही आर्ग्यू करेंगे कि यार ये मेथड थोड़ा सा बोरिंग है कि यार पहले एक एफ बनाओ, ठीक है, फिर उसके बाद आप क्या करो कि एफ डॉट राइट करके इस तरह से राइट करो और फिर क्लोज़ करना भी याद रखो। अब यार क्लोज़ करना तो ज़रूरी है क्योंकि यार अगर आपने फ्रिज से कोई सामान निकाला है, आप जब भी निकालते हो फ्रिज से गर्मी में ठंडा पानी और निकाल लेते हो क्या फ्रिज से पानी निकल लेते हो क्या? मुझे पता है बहुत सारे लोग निकल भी लेते हैं पानी निकाल के, उनकी मम्मी फिर उनको बताती हैं, लेकिन अच्छे बच्चे जो होते हैं वो फ्रिज को बंद कर देते हैं, ठीक है। तो आप फ्रिज बंद करते हो, फ्रिज से आइसक्रीम निकाली बंद करते हो ना, फ्रिज का ढक्कन या खुला रहने देते हो, लटकता रहता है ढक्कन ऐसे नहीं ना। तो उसी तरह हम यहाँ पर फाइल को क्लोज करते हैं, लेकिन एक तरीका है, मालूम क्या, with open my file dot T X T, बिल्कुल एग्जैक्टली जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे मैं कर सकता हूँ। और मैं इसके अंदर अगर लिखूंगा ना कुछ इस तरह से F dot write hey I am inside with, इस तरह से अगर मैं लिखूंगा ना तो क्या होगा जानते हो, तो ना मुझे एफ डॉट क्लोज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। विद स्टेटमेंट का इस्तेमाल करके ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाती है फाइल हमारी। जो भी फाइल हम लोग यूज़ करना चाहें, हम यहाँ पर जो भी मोड यूज़ करना चाहें कर सकते हैं। ये पर my file dot T X T का इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं, इसको अपेंड मोड में खोल रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि भाई एफ डॉट राइट, इसके अंदर राइट कर दो hey I am inside with. My file dot T X T कैसी दिखती है ये तो हम सब जानते हैं अब इस पॉइंट पर, लेकिन अगर मैंने इस प्रोग्राम को रन किया तो एक तो हेलो वर्ल्ड ऐड करेगा ये प्रोग्राम और इसके बाद I am inside with ये ऐड हो जाएगा। But what is happening here, ये कह रहा है कि I O operation on closed file. Okay, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको कमेंट आउट करता हूँ, मैं एट अ टाइम इस चीज़ को चलाता हूँ और यहाँ पर ये कह रहा है एफ इज़ नॉट डिफाइंड, तो मुझे यहाँ पर एज एफ लिखना है, ठीक है। वैसे मैं अब इसको भी रख सकता हूँ, मैंने एज एफ नहीं लिखा था, वो प्रॉब्लम थी, तो मैं ये भी कर सकता हूँ। मैंने एक बार खोली फाइल, क्लोज किया, दोबारा खोली, ऑटोमेटिकली क्लोज हो गया क्योंकि मैं विद के अंदर था। तो आप देखो यहाँ पर अभी my file dot T X T को hey I am inside with ये आ गया, ठीक है। जितनी बार मैं चलाता जाऊंगा इस प्रोग्राम को उतनी बार ये आता जाएगा। फाइल हैंडलिंग क्यों ज़रूरी है, क्यों आप लोगों को आनी चाहिए फाइल हैंडलिंग, तो यार उसका रीज़न ये है कि आप लोग अगर फाइल हैंडलिंग अच्छी तरह से जानते हो तो आप लोग कोई भी गेम बना रहे हो, मान लो उसका हाई स्कोर वगैरह आपको सेव करना है, वो कर सकते हो आप, ठीक है। आप फाइल के अंदर कोई भी डेटा अपने प्रोग्राम का स्टोर कर सकते हो, एक तरह से फाइल को डेटाबेस की तरह, एक टेम्प जुगाड़ू डेटाबेस की तरह यूज़ कर सकते हो, ठीक है। डेटा स्टोर करने के लिए एक डेटा स्टोर की तरह यूज़ कर सकते हो। कोई भी चीज़ स्टोर करनी है, मुझे मार्क्स स्टोर करने पचास बच्चों के, उसको आप स्टोर कर सकते हो। तो काफ़ी हैंडी चीज़ है ये, ठीक है। सो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया बेसिक File IO Python में किस तरह से किया जाता है। अगले वीडियो में आपको और रोचक फंक्शंस के बारे में बताऊंगा, कैसे फाइल हैंडलिंग की जाती है। अभी के लिए इस वीडियो में इतने गाइस। अगर आप लोगों ने अभी तक ये Playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर से एक्सेस करना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.